नमस्कार मेरे प्यारे बच्चा party, I hope you are well and doing great. उम्मीद करता हूँ कि आपकी जो NEET की प्रिपरेशन चल रही है वो बहुत अच्छी चल रही है। लेकिन जब मैं ऐसा कहता हूँ तो उसी वक्त ना मेरे जहन में एक और सवाल आता है कि क्या सभी का प्रिपरेशन बहुत अच्छा चल रहा है? क्या सारे के सारे स्टूडेंट्स का ही फर्स्ट अटैम्प्ट है? आंसर तुरंत मिल जाता है, नहीं। ये वीडियो बहुत सारे विद्यार्थी इस वक्त देख रहे हैं और उनमें से खास करके वो विद्यार्थी जिनका हो सकता है ये सेकंड अटैम्प्ट हो, थर्ड अटैम्प्ट हो, इवन फोर्थ अटैम्प्ट भी हो सकता है। तो बच्चा इस वीडियो को बहुत ध्यान से समझना, बिकॉज जो भी बोलूँगा बहुत दिल से बोलूँगा और आपके रिलेटेड ही है, आपको ये ज़रूर सुनना चाहिए। बिकॉज ये कोई बात ना खास करके कोचिंग इंस्टीट्यूट या बहुत महंगे महंगे जो कोचिंग संस्थान होती है वो बिल्कुल आपको नहीं बताएगी। वो तो चाहेगी कि आप एक और अटैम्प्ट कर लीजिए, एक और अटैम्प्ट कर लीजिए, ठीक है। वो बच्चा जिसका ट्वेल्थ BOARD था, फर्स्ट वाली एग्ज़ाम है ये फिफ्थ मई को, ऑल द बेस्ट मेरे प्यारे बच्चों। मैं इस पर एक अलग भी वीडियो बनाऊंगा, आप उसकी चिंता नहीं कीजिए। लेकिन जी जान से ना अपनी पढ़ाई करे, करते रहिए, मेहनत करते रहिए, हार मत मानिए। फर्स्ट अटेम्प्ट, सेकेंड अटेम्प्ट कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती, आप बिल्कुल अच्छा करेंगे, है ना। घबराने की जरूरत नहीं है। मैंने इस पर ऑलरेडी वीडियोस बना दिया है जहां से आपको physics में हेल्प हो जाएगी। प्रचंड सीरीज़ आपने देखा होगा, नहीं देखा है तो देख लेना, उसमें पूरा physics मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट कराया। फिर मैंने अभी तीन चार दिन पहले ही आपको कंप्लीट physics फॉर्मूले का रिवीजन वीडियो भी दे दिया। तो आप अपनी पढ़ाई लगातार करते रहिए, ऐसी वीडियोस को बिल्कुल भी नहीं देखिए। वो बच्चे जो सच में जेन्युइनली NEET में आग लगाना चाहते हैं, सिलेक्ट होना चाहते हैं, ठीक है। सो मेरा हम्बल रिक्वेस्ट है, if you are those student बच्चों जिनका फर्स्ट अटेम्प्ट है, प्लीज़ पढ़ाई करने लग जाओ। ये सब वीडियो का कोई मतलब नहीं है। लेकिन ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए है बाबू जिनका ये थर्ड अटैम्प्ट है। सेकेंड अटैम्प्ट तक फिर भी इट्स ओके, थर्ड अटैम्प्ट है और थर्ड अटैम्प्ट के बाद वाले अटैम्प्ट वाले स्टूडेंट्स को तो जरूर ये सुनना चाहिए। एक बार अपने दिल पे हाथ रख करके खुद से सवाल पूछो कि यार थर्ड अटैम्प्ट, फोर्थ अटैम्प्ट, फिर भी मेरे से NEET नहीं निकल रहा है। अब देखो यहाँ पर बात ऐसी होगी, कुछ लोग शायद मेरे अगेंस्ट जा सकते हैं, बट ना मैं हमेशा स्टूडेंट पॉइंट ऑफ व्यू से ही बात करता हूँ, ना मैं कोई एडुकेटर की तरीके से बात कर रहा हूँ इस वक्त, ना ही तो बाबा SSP की तरीके से, सिर्फ और सिर्फ एक स्टूडेंट पॉइंट ऑफ व्यू से आपसे बात करना चाहता हूँ। आस्क योर सेल्फ कि अगर ये मेरा थर्ड अटैम्प्ट है, ये मेरा तीसरा जिंदगी का सबसे इंपॉर्टेंट साल होने वाला है, और स्टिल मैं यही सोच रहा हूँ कि मुझे गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की एक सीट मिल जाए, एमबीबीएस में कर लूँ, पाँच साल जाएंगे और तीन साल आपके गए, ठीक है, आठ साल इसी में चला गया। डोंट यू थिंक बच्चा इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं, इसके अलावा भी एक लाइफ है। मतलब अगर आपको प्यार है, इस प्रोफेशन से ही प्यार है, मेडिकल इंडस्ट्री से ही प्यार है, ठीक है, तो there is also other way to enter in this segment without NEET, है ना। बहुत सारे करियर ऑप्शन अवेलेबल हैं। वाई NEET? NEET को क्रैक करके ही क्यों, जहां आपके ऑलरेडी दो साल तीन साल बिगड़े हैं। अब देखो यहाँ पर एक होता है जिद और थोड़ा सा फैमिली बैकग्राउंड भी होता है। जैसे कि मेरी फैमिली बैकग्राउंड बहुत अच्छी है, बहुत पैसा है मेरे पापा के पास, मैं ऐसा कह रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। मेरी कंडीशन इलेवन ट्वेल्थ में बहुत ख़राब थी बच्चा, जो कुछ भी बन पाया हूँ भोलेनाथ की कृपा और आप सब बच्चों के प्यार से और माता पिता के आशीर्वाद से बन पाया हूँ। तो अगर मम्मी पापा के पास बहुत अच्छा खासा है अमाउंट ऑफ चंक, तो आप जो है प्राइवेट कॉलेज से भी कर सकते हैं और लगातार NEET की प्रिपरेशन कर सकते हैं। महंगे महंगे कोचिंग क्लासेस के अंदर ऐसे बहुत अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे प्रिविलेज स्टूडेंट्स होते हैं जो ये कर पाते हैं। बट मेरा सवाल उन बच्चों से यार जिनके पिताजी के पास इतने पैसे नहीं है कि वो बार बार कोचिंग क्लासेस के थ्रू ये करा पाए। देखो स्टूडेंट्स अगर चाह ले तो वो यूट्यूब के वीडियो से भी क्रैक कर सकता है NEET, बट अगर वो क्रैक नहीं कर पा रहा है इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं कुछ गलती है। तो ऐसे में क्या हम और चीज़ें कर सकते हैं? बेटा अगर तुम्हारा पैशन है ये और तुम्हारे अंदर धीरज है, धैर्य है कि नहीं यार एक अटैम्प्ट मैं और दूंगा, मेरा फोर्थ है फिफ्थ है, भाई सैल्यूट है बच्चा आपको, कसम से सैल्यूट है। लेकिन अगर नहीं हो पा रहा है तो क्या लाइफ खत्म? थंबनेल आपने देखा होगा, इट्स ओवर, खत्म लाइफ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कोई आपके साथ खड़ा हो या ना हो, बट ये बाबा SSP चीकू भैया आपका आ, ये जो physics रॉकी भाई है ना बच्चा, ये आपके साथ खड़ा है। हार मत मानो यार, जिंदगी खत्म नहीं हो जाती है। फिफ्थ मई की एग्जाम को जरूर आप दीजिए, चाहे आपका जो भी अटैम्प्ट है, लेकिन जब एग्जाम हॉल से बाहर निकलना ना तो ये वीडियो को जरूर याद करना। उस समय आपको आवाज़ अंदर से आ जाएगी कि बस बहुत हुआ, अब मैं, मेरे पास बहुत सारे करियर ऑप्शन अवेलेबल हैं, मैं उसमें जाने वाला हूँ या मैं उसमें जाने वाली हूँ, लेकिन अब नहीं करना है। बेटा देखो ये सच है ना, कोचिंग क्लासेस के अंदर कभी नहीं बताया जाता है। वो तो चाहते हैं वो आपको फिर से वही चूरन दे देंगे, वही चीज़ फिर से बोलेंगे कि चलो कर लो, क्योंकि ऑफलाइन सेंटर्स का फीस भी बहुत अच्छा खासा वो लोग चार्ज करते हैं। मैं किसी का नाम नहीं लूँगा, मैं किसी के अगेंस्ट भी नहीं हूँ, लेकिन ये सब आप लोगों को अच्छे से पता है। कुछ बच्चों को नहीं पता होता है तो ये माया जाले फंसते चले जाते हैं, वापस अटेम्प्ट देते हैं, वापस अटेम्प्ट देते हैं। इतने में तो आप ग्राफिक डिजाइनिंग का कोर्स अगर सीख लेते ना बाबू, तो आप अर्निंग करना स्टार्ट कर देते। बात आ रही है समझ में? तो करियर बहुत सारे हैं, बट कोई बातें ही नहीं करता। हमारे भारत में यार आप ये जरा आंकड़ा देखो, कितने स्टूडेंट्स इस साल फॉर्म भरे हैं? पच्चीस लाख जितने विद्यार्थी हैं। ये पच्चीस लाख जितने स्टूडेंट्स हैं जो इस बार NEET में रजिस्ट्रेशन किए हैं, और इनमें से अपीयर कितने होने वाले हैं, इससे पहले का एक, एक डेटा देख लो। अब अपीयर तो आपको ही पता चलेगा, बट एक आंकड़े के हिसाब से चलें दो हज़ार तेईस में तो बीस हज़ार, बीस लाख सत्तासी हज़ार चार सौ बासठ स्टूडेंट ने रजिस्ट्रेशन किया था और बीस लाख छत्तीस हज़ार बच्चों ने एग्जाम दिया। ग्यारह लाख पैंतालीस हज़ार कैंडिडेट्स हैव क्वालिफाइड, क्वालिफाई हुए हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि सबको गवर्नमेंट सीट मिल गई। ये आपको ही पता होगा, इतनी गवर्नमेंट मेडिकल सीट हमारे पास है ही नहीं, तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट की तरफ से भी ये प्रॉब्लम है।
कि आप एग्ज़ाम में रजिस्ट्रेशन तो इतना कराते जा रहे हो, लेकिन सीट बच्चों की तो बढ़ती नहीं है, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की सीट बढ़ती नहीं है, तो कहाँ से ये सारा चीज़ सब कुछ होगा सही से, है ना। तो कहीं ना कहीं ये पूरा का पूरा जो सिस्टम है यार, खैर ये बहुत अलग मुद्दा हो गया, इस पर अगर मैं बोलना शुरू करूंगा तो बहुत लोगों को प्रॉब्लम हो जाएगी, हम आएंगे इस मुद्दे पर। तो आप ये आंकड़ा देख ही रहे हैं बच्चा, एज ऑफ अप्रैल 21, अभी अभी हाल ही में कुछ दिन पहले का ये फैक्ट मैं देख रहा था, 272 गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज इंडिया में है, विल ऑफर 41,000, यानी लगभग चालीस हज़ार बयालीस हज़ार के आसपास सीटें हैं थ्रू NEET 2024, जो NEET 2024 के बेसिस बेसिस पर आपको देंगे। और पाँच सौ बत्तीस गवर्नमेंट एंड प्राइवेट कॉलेजेस है विल ऑफर 76,000, तो कुल मिलाकर के लगभग 1 लाख जितना ही तो हुआ। भाई साहब 25 लाख भरे हैं, अब 24 लाख तो देंगे ही ना एग्जाम। और 24 के 24 लाख में से मान लीजिए कि अगर 12 लाख आधे परसेंट भी बच्चे क्वालिफाई करते हैं, मार्क्स ले आते हैं, तो कहाँ से उनको एडमिशन मिलेगा। यही सबसे बड़ा प्रॉब्लम बच्चा, और यही लूप होल है, और यही पूरे पूरे सिस्टम को मजा देता है और बहुत सारे बच्चों को सजा देता है। मजा इन द सेंस, उनको तो क्या है यार, उनको तो आप फिर से वो फिर से आपको आकर के बस एक मोटिवेशन देंगे झूठ झूठ का, you can do it, you can do it, you can do it, but उससे पूछना ही नहीं है, बच्चों से कोई पूछता ही नहीं है कि बेटा तेरे को मजा आ रहा है क्या, कोई नहीं पूछता है। सब लोग बस खाली झूठ झूठ का मोटिवेशन देते हैं। बच्चा बड़ा दिल को दुखता है यार, इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। कोई पूछने नहीं आता आपसे कि बच्चा तू 7-8 घंटे अगर पढ़ रहा है, तेरे से हो पा रहा है physics की नहीं, तेरे से केमिस्ट्री हो पा रहा है कि नहीं, तेरे से जूलॉजी बॉटनी हो रही है कि नहीं, नहीं याद हो रहा है, तो कोई ये बोलने वाला नहीं होता बेटा कोई बात नहीं, करियर में और भी चीजें हैं, तो कुछ और अच्छा कर सकता है, ये कोई बोलने नहीं आता है। सब झूठ झूठ का मोटिवेशन देंगे, लास्ट दिन में तुम इतना कर सकते हो। अरे क्या लास्ट दिन में इतना कर सकते हो? अगर बच्चा लास्ट दिन में उसको इतना करना होता तो शुरू से नहीं कर रहा होता क्या? बात समझ रहे हो बाबू हम क्या कहना चाहते हैं? तो ये जितने लोग हैं ना, ये सब झूठ बोलते हैं। आप है ना किसी की बात सुनना चाहते हो ना तो अपने दिल की आवाज सुनो, और तुम लाइफ में बाबू बहुत अच्छा करोगे। अगर तुमसे NEET नहीं निकला ना तो मैं सच्ची बता रहा हूँ, मैं भगवान श्री कृष्ण को बहुत मानता हूँ बच्चा, अध्यात्म में बहुत मानता हूँ, मेरे भोलेनाथ को भी बहुत मानता हूँ। मेरा दिल कहता है कि अगर आपसे ये नहीं निकला एग्जाम ना तो जिंदगी खत्म नहीं होता है। बहुत अच्छा आपके लिए ईश्वर ने सोच करके रखा है, ऊपर वाले ने सोच करके रखा है, अल्लाह ने सोच करके रखा है। आप जिस भी चीज़ में बिलीव करते हो वो एक ही है। सुपर नेचर पावर जो होता है, नेचुरल पावर जो होता है, एक ही है, है ना, जिसे हम ईश्वर कहते हैं, अल्लाह कहते हैं, सब एक ही है, प्रभु एक ही है। तो उन्होंने कुछ आपके लिए बेहतर सोच रखा है बाबू, बस ये चीज़ जान ले और जीवन में आगे बढ़ जा। एक ही चीज पर बार बार पड़े रहना, बार बार पड़े रहना, और कोई सच्चाई बताता ही नहीं है, कोई पूछने ही नहीं आता कि बेटा नहीं हो रहा तेरे से, अच्छा कोई बात नहीं, नहीं हो रहा तो कुछ और चीजों में तुझे मजा आता होगा, कोई नहीं पूछने आता है और ना कोई इस पर बात करता है। आई होप आप मेरी पॉइंट को समझ पा रहे हैं बच्चा, मेरे इस मुद्दे को समझ पा रहे हैं। तो इस बार 2024 में फिफ्थ ऑफ मई यानी 2 दिन के बाद आपकी एग्जाम है। आप में से जो विद्यार्थी ये वीडियो सुन रहे हैं बाबू, कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना यस बाबा वी विल डिसाइड। अगर हमसे नहीं निकला सेकेंड अटेम्प्ट तक ठीक है, बट थर्ड अटेम्प्ट दो साल के बाद तीसरा साल वापस लेना, चौथा साल वापस निकला, मतलब कहीं ना कहीं कमी देखो आप में भी है। सिस्टम में तो कमी है ही, लेकिन कमी आप में भी है कि आप बार बार झूठ के साथ जा रहे हो। और आपकी जितनी बड़ी प्रॉब्लम बच्चा, उससे ज्यादा बड़ी प्रॉब्लम ना मैं ये कोचिंग संस्थान वालों को दूंगा जो झूठ झूठ का मोटिवेशन देते हैं। एक बंदे को टॉपर दिखा देंगे, अभी तो अभी देखना आएगा 2024 का जैसे ही होगा एग्जाम निकलते ही सबसे पहले रिजल्ट, मतलब सबसे पहले बता देंगे कि इस बच्चे का हमारे इंस्टीट्यूट से आ रहा है, और फिर उसको खरीदने की कोशिश की जाएगी। फिर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, एडटेक प्लेटफॉर्म वाले हुए या ऑफलाइन वाले, एडटेक वाले बोलेंगे कि इस बच्चे ने हमारे यहाँ से टेस्ट सीरीज लिया था, इस बच्चे ने हमारे यहाँ से लिया था। क्या है ये सब? और फिर एक बच्चे को देख करके सौ बच्चा जो अपने कैलिबर को समझ में भी नहीं पाए, समझ ही नहीं पाएगा कि क्या मैं ऐसा कर पाऊंगा या कर पाऊंगी, वो बस वो ड्रीम्स लेकर के चल पड़ता है। गलत है ये, गलत है। ये वीडियो आप अपने पेरेंट्स के साथ भी साझा कीजिएगा। पेरेंट्स से भी मैं हाथ जोड़ करके रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर बच्चे का इंटरेस्ट किसी और चीज़ में है तो प्लीज़ बढ़ावा दीजिए उसे, प्लीज़ बढ़ावा दीजिए। सब कुछ आईआईटी, जेईई मेंस और NEET ही नहीं है। ये मैं ओपनली बोल रहा हूँ, जबकि मैं खुद NEET के बच्चों को physics पढ़ाता हूँ, जेईई मेंस के बच्चों को physics पढ़ाता हूँ, और मैं बहुत ओपनली ऑफलाइन में भी अपने बच्चों को ऐसे ही प्रेरित करता हूँ कि आप अभी अपना हंड्रेड परसेंट लगाइए, फील करिए physics को, मैं जिस तरीके से पढ़ाता हूँ, प्यार हो जाएगा आपको। लेकिन सिर्फ ऐसा सोच करके मत रखना कि बस यही मेरा लक्ष्य है, अगर नहीं निकला तो उसके बाद फिर से इसी को लक्ष्य बना लिया, फिर से इसी को लक्ष्य बना लिया। जीवन में और भी बहुत सारी चीजें हैं, ऊपर वाले ने कुछ सोच करके रखा है, लाइफ वहां खत्म नहीं होता। अगर किसी को मेरी बातों से कुछ बुरा लगा होगा तो मैं उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन ये एकदम फैक्ट है। बच्चों प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख देना अगर मेरी बातें आप लोगों के दिल तक पहुंची हैं तो। आपके दिल को अगर ये बात भा गई है तो प्लीज़ कमेंट करना। और फिफ्थ मई के बाद जो आपका आएगा, आप डिसाइड कर लेना यार कि क्या करना है, है ना, वापस मत सोचना। फर्स्ट अटेम्प्ट वाले बच्चों को सेकंड अटेम्प्ट तो बिल्कुल देना पड़ जाता है, क्योंकि ट्वेल्थ BOARD के साथ NEET जैसी एग्जाम, जेईई मेंस जैसी एग्जाम बहुत बिरला बच्चे ही निकाल पाते हैं जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होते हैं, है ना। तो वो तो सराहनीय होते हैं, उनकी पीठ थपथपाने की बात है, गॉड गिफ्टेड स्टूडेंट्स होते हैं। बट जो गॉड गिफ्टेड नहीं है उनका क्या, वो बेकार है क्या? नहीं, वो किसी और क्षेत्र में इतने माहिर होंगे ना कि वो गॉड गिफ्टेड स्टूडेंट्स के इससे भी आगे निकल जाएंगे। बात आ रही ना समझ में? हाँ, तो कभी भी अपने आप को बाबू छोटा मत समझिएगा। आपके मार्क्स नहीं आ रहे, मॉक टेस्ट में रिजल्ट नहीं आ रहा, इसका मतलब ये नहीं कि आपको निराश हो जाना है। आप लाइफ में कुछ बहुत बड़ा करोगे, लाइफ में कुछ बहुत बेहतर करोगे, कुछ अलग ही करने वाले हो आप। कभी भी निराश मत होना, बिकॉज आप निराश हो गए, हार मान लिए ना, तो सब खत्म हो जाएगा। तो सब कुछ ये सोच पर निर्भर करता है, हमने जो सोच लिया वही हमारे साथ होगा। अगर हम ठान लेंगे तो जीत जाएंगे और अगर मान लेंगे तो हार जाएंगे। तो हारना नहीं है, पहले तो लड़ना है, उसके बाद हम देखेंगे कि क्या होगा, ठीक है। तो इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के साथ ये फैक्ट की बात कर रहा था। तो बाकी के बच्चे क्या करते हैं, so what should the other students do? वो बेचारे ड्रॉप लेते हैं, क्विट करते हैं, मेडिकल विदाउट NEET करते हैं। सबसे अच्छा ये वाला ऑप्शन है, और लेकिन इस पर कोई बात ही नहीं करता। हम अभी कुछ दिन पहले, लगभग एक महीना पहले, हम Khan Global Studies के साथ जुड़े हुए हैं, जहाँ पर बहुत अफोर्डेबल प्राइस में बच्चा पूरा physics पढ़ाते हैं, केमिस्ट्री भी चलता है, जूलॉजी बॉटनी चलता है। जो विद्यार्थी हमारे कोर्सेज को ज्वाइन करना चाहते हैं उसका सारा जानकारी जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बेटा आप ज्वाइन कर सकते हो। 2026 के बच्चों को मैं अभी पढ़ा रहा हूँ, 2025 वालों को नहीं पढ़ा रहा। 2024 का तो चलो हो ही गया है, ठीक है, हो गया है। तो अब हम लोग के यहाँ पर ना Khan Global Studies पर ना बच्चा दो हज़ार ढाई हज़ार रुपये की फीस में पूरा हम लोग कोर्स निकाले हैं, तो वहाँ तकलीफ नहीं होता है। जैसे खान सर भी बोलते हैं ना कि जब डेढ़ लाख दो लाख रुपए बच्चा फीस देता है ना और फिर भी नहीं निकलता, और फिर वही कोचिंग वाले फिर कहते हैं कि अरे नहीं नहीं हो जाएगा, इस बार physics में ऐसा था ना अगले बार हो जाएगा, केमिस्ट्री में ऐसा था ना अगले बार हो जाएगा, आओ एडमिशन ले लो। वो बहुत गलत है, वो बहुत गलत है यार, ठीक है। तो मैं आज आप लोगों को बच्चा इस वीडियो के माध्यम से ये बात रखना चाहता था, और साथ ही ये भी बोलना चाहता हूँ बच्चा कि टॉप 5 बेस्ट मेडिकल कोर्सेज होता है जिसमें NEET में आपको इतने ज़्यादा मार्क्स की आवश्यकता नहीं है, बट NEET आपको अटेम्प्ट करना पड़ सकता है एक आध दो कोर्स के अंदर। वो टॉप 5 कोर्सेज कौन से हैं वो बच्चा मैं आप लोगों के साथ साझा करता हूँ। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा एंड पसंद आ रहा है तो अपने दोस्तों के साथ इसे साझा भी कर दीजिएगा। चलिए बाबू, सबसे पहले तो देखो यार पैरामेडिकल कोर्सेज से आप देखो अनंत हॉस्पिटल खुल रहे हैं, अनंत यानी बहुत सारे हॉस्पिटल खुल रहे हैं, प्राइवेट हॉस्पिटल्स खुलते चले जा रहे हैं। प्राइवेट हॉस्पिटल्स में डॉक्टर्स की संख्या कम है लेकिन नर्सेस की संख्या ज़्यादा होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि सबसे पहले वही बेचारे लोग क्या, ठीक है, जो स्टार्टिंग में अभी ये हो गया, जैसे कोई इमरजेंसी केस है तो डॉक्टर तो चाहिए ही चाहिए, लेकिन उसको 24 आवर्स तक उसको ऑब्जर्व करना है, आईसीयू, इंटेंसिव केयर यूनिट। अब हमारे पिताजी के साथ इतनी चीज़ें हो चुकी हैं बच्चा, ब्रेन हैमरेज से लेकर के एवरीथिंग, कि हम हॉस्पिटल को बहुत नज़दीक से देख लिए हैं, तो हमारा एक वो हो चुका है, पर्सनल टच हो चुका है हॉस्पिटल के साथ, तो बहुत क्लोजली अब क्योंकि physics पढ़ाते हैं, पहले जेई मेंस वाले बच्चों को तैयारी कराते थे, एडवांस वाले बच्चों को तैयारी, अब NEET वाले बच्चों को तैयारी कराते हैं, तो हम क्या, अब हम वो समझते हैं कि पूरा जो हॉस्पिटल चल कैसे रहा है। तो यार ये जो स्टाफ होते हैं ना, नर्सिंग स्टाफ हो गए, है ना, इनकी वजह से ही चलता है भाई। तो पैरामेडिकल कोर्सेज में बहुत सारी चीज़ें आ जाती है, जैसे कि नर्सिंग है, फिजियोथेरापी है, रेडियोलॉजी है। फिजियोथेरापी की जरूरत है तो बहुत नेक्स्ट लेवल पर जा रहा है। आप जिस भी फील्ड में जाना चाहते हैं उस फील्ड के अंदर बेहतर से बेहतर बनिए, बेस्ट से बेस्ट बनिए, देखिए आपको कोई रोक नहीं सकता। तो पैरामेडिकल कोर्सेज बहुत अच्छा कोर्स होता है बाबू। इसके अंदर आप अपना पसंदीदा चुन लीजिए कि आपको फिजियोथेरापी में जाना है तो फिजियोथेरापी, है ना। और बहुत सारी कोर्सेस है, रेडियोलॉजी में जाना है तो रेडियोलॉजी, रेडियोलॉजी देखिए क्या ज़बरदस्त करियर है इसके अंदर यार। जो रेडियोलॉजिस्ट होता है भाई वो डॉक्टर से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पदवी दी जाती है उसे, क्योंकि वो डायग्नोसिस को ऑब्जर्व करते हैं कि क्या प्रॉब्लम है। हमारी माता जी को भी एक प्रॉब्लम हुआ, एमआरआई कराए तब जा करके पता चला, डॉक्टर्स के थ्रू पता ही नहीं चला था। फिर एमआरआई जब हुआ ना तब पता चला, और उस, उसको पूरा स्कैनिंग करना, रीड करना, वो रेडियोलॉजिस्ट का काम होता है। तो अब यहाँ सैलरी तो हमने लिख दिया, बीएससी नर्सिंग के थ्रू भी आप जा सकते हैं बच्चा, लेकिन आप इस पर बहुत ज़्यादा परेशान मत होइए कि कितने पैसे मिलेंगे। देख पैसा ना बच्चा बाय प्रोडक्ट होता है यार। आजकल के लोग भी ना यूट्यूब पर क्या क्या वीडियो बनाते हैं जिससे जनता भ्रमित हो जाती है। जनता की तो छोड़ो, मैं अपने स्टूडेंट्स, अपने बच्चा पार्टी के लिए बड़ा दुखी होता हूँ कि बच्चों पर क्या असर पड़ता है। पैसे कमाने के ऐसे ऐसे तरीके बताए जाते हैं। अरे पैसा बाई प्रोडक्ट होता है, पहले हमें स्किल सीखना है बाबू। एक बार तू स्किल सीख जाएगा ना, ये पैसा अपने आप पीछे पीछे आता है, अपने आप आ जाता है। लेकिन पहले से ही पैसा कमाने के लिए हम स्किल पर ध्यान ही नहीं देते तो प्रॉब्लम ना हो जाएगा। तो आप ये सैलरी के रेंज के ऊपर चिंता मत कीजिए कि तो इतना ही है, मैं एमबीबीएस करूंगा तो मेरे को सीधा एक करोड़ का पैकेज, नहीं होता है इतना जल्दी, है ना। तो वक्त लगता है बच्चा, इसलिए practice is very very important, ठीक है। दूसरा है बच्चा बीडीएस बेस्ट है यार, है ना। आजकल जितनी भी कन्याओं बोल रहा हूँ, महिलाएं को, महिलाओं को देखिए, मतलब हम जहाँ पर भी विजिट किए हैं डेंटिस्ट के पास, अधिकांशतः मुझे वो दिखाई देती हैं, स्टूडेंट्स ही रहती हैं, महिलाएं ही रहती हैं, अपना बढ़िया से चला करके आराम से अर्निंग करती होती हैं। तो बीडीएस में क्या बुराई है? मतलब कि आपको एमबीबीएस निकालना है, NEET निकालना है, मुझे लॉजिक समझ में नहीं आता। आप बीडीएस में ही बहुत अच्छा अर्न कर सकते हो, है ना। देखो आपकी कम्युनिकेशन स्किल बहुत मायने रखती है, पेशेंट के साथ आप किस तरीके से डील करते हो, फिर वो पेशेंट को अच्छा लग गया कि यार ये मैम के थ्रू या सर के थ्रू, ज़रूरी नहीं है कि मैम ही होती है बीडीएस के अंदर, और भी लोग हो सकते हैं, मेल भी होते हैं, बहुत सारे लोग होते हैं। हमारा जो अनुभव रहा है वो फीमेल मैम के साथ ही रहा हुआ है, माता जी को जब लेके जाते हैं तो। अब वो इतने अच्छे तरीके से मम्मी का हमारे ट्रीट कर दी कि फिर हमारे फ्रेंड सर्कल में माता जी को किसी के प्रॉब्लम आया तो हम बोले कि नहीं ये वाली मैम के पास लीजिए, बहुत अच्छे से ट्रीट करते हैं। तो ऐसा नहीं है बच्चा, बहुत अच्छी खासी इसमें भी अर्निंग होती है। तो बीडीएस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, है ना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, इस पर कोई बात ही नहीं करता है। तो आप बीडीएस के अंदर जा सकते हैं, बट इसके अंदर NEET कंपलसरी है। क्वालिफिकेशन, क्वालिफाई करने की बात नहीं, बट आप NEET जरूर इसको दे दीजिए, और जो बेसिक क्राइटेरिया कट ऑफ जितना रहता है उतना आपको इसके अंदर चाहिए होगा, ठीक है। फिर बीएससी इन माइक्रोबायोलॉजी है, वायरस कितने सारे आ रहे हैं। अच्छा वायरस से याद आया बच्चा, अभी न्यूज़ सर्कुलेट हो रही है कि ब्रेन हैमरेज होता है या हार्ट अटैक होता है, इससे बहुत सारे लोग पैनिक हुए हैं। जो हमने कोविशील्ड लगाया उसमें कितनी सच्चाई है, क्या तथ्य है, कुछ नहीं पता, बट आप सिर्फ यूट्यूब के वीडियोस को देख करके उन चीज़ों को सच मत मान बैठिएगा, वरना आपकी NEET की परीक्षा जो अभी दो दिन के बाद है उस पर असर पड़ सकता है। तो बहुत ज़्यादा सोचिए मत, ईश्वर ने हमको गिन करके सांसें दी हैं, जब जब बुलावा आ जाएगा चल पड़ेंगे, जाना पड़ेगा। बहुत बड़ी बात बहुत छोटे से शब्दों में मैंने कह दिया, इसलिए घबराइए मत कि ये लगा हुआ है तो हार्ट फेल हो सकता है, ब्रेन हेमरेज हो सकता है। हालांकि मेरे घर में एक बहुत बड़ा केस ऐसे आ, मिला है, बट मेरे पिताजी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस लिया करते थे, जिस वजह से उनको ये हुआ। उसको हम इससे नहीं जोड़ सकते कि कोविशील्ड का वैक्सीन लगा है तो ये हुआ है, तो बहुत ज़्यादा ये सोचिएगा मत, है ना। तो ये सारी बेतुकी बातें लगती हैं मुझे, जब तक उस पर कुछ साबित ना हो जाए तब तक हम कुछ कह नहीं सकते। खैर कहाँ क्या न्यूज़ है उस पर मैं नहीं जाता हूँ, आपको समझ में आ रहा है। तो बीएससी इन माइक्रोबायोलॉजी भी बहुत अच्छा करियर ऑप्शन है अगर आप मेडिकल में जाना चाहते हैं तो। 50% का क्राइटेरिया होता है बच्चा इसके अंदर, राइट। फिर फिजियोथेरापी तो बेस्ट होता है यार, फिजियोथेरापिस्ट घर घर पे जाकर के आप विजिट कर सकते हैं। एक बार एक विजिट का चार्ज आपका 500 टू 800 रुपीज़ होता है। अब हमारे घर में पिताजी को ऐसा प्रॉब्लम है तो एक मैम आती हैं, वो अपना पर डे का पर डे का 800 रुपीज़ चार्ज करती हैं फॉर 1 आवर का प्रैक्टिस। पिताजी को थोड़ा, क्योंकि उनका लेफ्ट साइड बॉडी में मूवमेंट ही नहीं है, तो उनका जो चलता है तो उसका पर डे का 800 रुपीज़ चार्ज होता है। अब डिपेंड करता है, मान लीजिए कि विराट कोहली को कोई चोट लग गया और आप फिजियोथेरापिस्ट है, बहुत बढ़िया डॉक्टर है, तो फिर छाप लीजिए फिर 3-4 करोड़ रुपए ऐसे ही, है ना। बात पैसे ही कमाने की है तो तरीके अनेक हैं, ये थोड़ी ना है कि आपको बस NEET निकाल करके ही आपका सपना पूरा हो सकता है बच्चा। मैं बस यहाँ पर ये समझाना चाहता हूँ कि पढ़ा रहा हूँ, सोचो मैं NEET ही, लेकिन इतना ओपनली कोई बात नहीं करता है। तो है बहुत सारे रास्ते आपके पास में। Physiotherapy is one of them and BSc in food technology अभी एकदम देखिएगा अगले 3 से 4 साल में BSc in food technology next level पर जाएगा। ऐसे ही बीएससी इन न्यूट्रिशनिस्ट भी है। आज लोगों को हेल्थ से रिलेटेड कितनी सारी प्रॉब्लम होती है, क्या खा रहे हैं क्या नहीं खा रहे हैं, किस तरीके का आपका भोजन होना चाहिए, कैसा भोजन होना चाहिए जिससे आपकी बॉडी में प्रॉब्लम ना हो, फैट ज़्यादा है तो उसको कैसे लूज़ करें। तो दुनिया भर के इंडस्ट्रीज़ हैं, उनमें से फूड टेक्नोलॉजी भी है और ऐसी न्यूट्रिशनिस्ट भी है। तो आप इन सभी कोर्सेज के ऊपर थोड़ा रिसर्च करिएगा 5 मई 2024 के बाद। अब ये जो 5 मैंने कोर्सेज बताए बच्चा, रिसर्च करने के बाद पता चला, इससे पहले मैंने बनाया था वीडियो जिसमें 30 कोर्सेज थे, उसमें से चुन करके ये 5 कोर्सेज बताए हैं। इसके अलावा आपको कोई भी प्रॉब्लम ऐसा लग रहा है किसी पर आपको डिटेल में चाहिए वीडियो, तो मैं उस पर रिसर्च करके आपके सामने रखूंगा बाबू। बाकी आप आग लगाइए NEET के एग्जाम में, फोड़ करके आइए बच्चा फिफ्थ ऑफ मे को। और जब आपका ये थर्ड अटेम्प्ट है, फोर्थ अटेम्प्ट है, तो ज़रूर इस वीडियो को एक बार सुन लीजिएगा, अपने दिल की बात सुनिएगा, सबकी बात नहीं सुनिएगा। आपको लग रहा है कि नहीं मेरे को एक अटेम्प्ट देना है, मैं कर जाऊंगा इस बार, go for it, family support है, पैसे हैं, बिल्कुल करिए। बट फैमिली की कंडीशन वैसी नहीं है, आप वापस कोचिंग ज्वाइन नहीं कर सकते हो, तो बिल्कुल सावधानी बरतिए और सोचिए कि आगे आपको अपना करियर किस तरीके से बनाना है। या अगर बहुत ही कम फीस में बच्चा अगर आप लोगों पढ़ना चाहते हो, 2026-25 की बात अगर हम कर रहे हैं, तो आप ये वीडियो जो है बच्चा साझा करिएगा। स्पॉन्सर्ड नहीं है, पार्ट हूँ मैं Khan Global Studies का, इसलिए मैं बता रहा हूँ। तो आप जो है हमारे कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ दो हज़ार, ढाई हज़ार रुपये में पूरा का पूरा NEET का सिलेबस है, 2 साल तक चलेगा आपका कोर्स, ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया बच्चों, thank you so much for watching this video. See you all in the next class. जय हिंद and all the best for your NEET exam.